Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम करने वाले हैं धार्मिक आंदोलन छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के बारे में, सिक्सटीन बीसी। सो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती है, जैसे गौतम बुद्ध के बारे में क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ से, और भागवत धर्म धर्म के बारे में, शैव धर्म के बारे में, आजीविक आजीविक धर्म के बारे में और जैन धर्म के बारे में। तो इन सभी के बारे में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और आप लोगों को करना क्या है, फिर से वही एक बार आप लोगों को इसे वीडियो जैसे ही फिनिश होता है उसके बाद आप इसे जूम कीजिए और इस तरह से आप लोगों को पहले इस साइड से खुद को टेस्ट करना है और फिर आपको इस साइड से टेस्ट करना है। ऑलराइट, किसी भी either side you can choose. So let's go ahead. अब चलिए इसे देखते हैं कि कौन-कौन से इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो सबसे पहली चीज़ आती है कि गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो 563 में हुआ था। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है कि आप चीज़ों को 563 ईसा पूर्व इस तरह से याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ऑप्शन में आपको 563 दिखा और दैट्स इट. ओके, अब 56 ये एक कॉन्टिन्यूस नंबर है, आप देख सकते हैं 563। तो अगर बुद्ध का जन्म, तो आपको ध्यान रखना है कि गौतम बुद्ध का जन्म फाइव सिक्स फाइव सिक्स कुछ में हुआ था, तो 3 अपने आप आ जाएगा आपका, ठीक है। वैसे आप हाफ करेंगे, वैसे मैंने जो यूज किया था इसको, तो थोड़ा सा जब हम किसी चीज़ को लीक से हटकर कुछ बना देते हैं तो हमें याद हो जाता है। जैसे मैंने लिखा था फाइव सिक्स अपॉन टू, ठीक है, फाइव सिक्स अपॉन टू करके, तो मैं इस तरह से इसे सॉल्व करता था जितनी बार आ, मुझे, तो अभी तक याद है मुझे five six three five six three, ठीक है। तो आपको बस 563 करना है, डिजिट की तरह याद कीजिए। तो गौतम बुद्ध का जन्म कब है? 563। अब आप भूलेंगे नहीं इसे। दूसरी चीज़ था कि गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो जगह थी लुम्बिनी कपिल वस्तु में। तीसरा है उनका महापरिनिर्वाण मीन्स मृत्यु, मृत्यु उनकी कुशीनगर में हुई थी। कुशीनगर को आपको याद रखना है कि जब किसी की डेथ होती है, ठीक है, तो उसके लिए क्या मंगाया जाता है? कुश मंगाया जाता है। एक तरह की घास होती है, ठीक है, कुश, और उसकी एक छोटी सी हल्की सी चटाई वगैरह उसमें रखी जाती है कुश की। तो आपको उसी से डेथ से याद रहेगा कुशीनगर। अगर आप लोगों को ये चीज़ें याद नहीं भी हैं तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद आते हैं जो माता थी ना, वो कौलीय वंश की थी। ध्यान रखना आपको, माता जो थी उनकी वो किससे थी? कौलीय वंश से थी। धर्म चक्र प्रवर्तन बोला जाता है उनके उसमें प्रथम उपदेश जो उन्होंने दिया था, तो धर्म चक्र प्रवर्तन उसे उन्होंने कहा था या उसे कहा जाता है। मृगदाव सारनाथ वो स्थान है, सारनाथ में मृगदाव जगह है, ठीक है, मृगदाव जगह है जहां पर उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था। वो उदयन के समय कौशाम्बी आए थे। कौशाम्बी है जो जगह का नाम है, मैंने पिछले महाजनपद में आप लोगों को ये वर्ड्स याद करवाए थे कि कौशाम्बी जो जगह है, वो आप लोगों को लोकेशन याद आ रही होगी। नीचे अभी मैप में भी देखेंगे हम। आलार कलाम कौन थे? वो बुद्ध के एक गुरु थे। मीन्स बुद्ध ने काफ़ी सारे गुरु बनाए थे और उनमें से जो एक गुरु थे वो आलार कलाम थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आलार कलाम कौन थे, मल्ल राज्य कौन था, महापरिनिर्वाण जहां उनकी मृत्यु हुई थी तो वो मल्ल राज्य के अंडर में आता था, मल्ल, ठीक है। मल्ल हो गया, कौशाम्बी हो गया, वज्जी हो गया, कुरु हो गया, तो ये सारी चीज़ें आपको, मगध हो गया, ये आप लोगों को अगर आपने पिक्चराइजेशन कर रखा है माइंड में तो आप देखेंगे कि अच्छा जो बुद्ध हैं वो इस तरह से घूम रहे होंगे। देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए कौशाम्बी मैंने कहा तो आप देखेंगे कि वो कहीं यहीं घूम रहे हैं। देखिए गया हो गया, ठीक है, ये कौशाम्बी हो गया आपका, तो इस तरह से वो इधर ही कहीं घूम रहे हैं। तो आपको ध्यान रहेगा कि अच्छा यहाँ यहाँ, तो कहीं ना कहीं आपको याद रहेंगी चीज़ें, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। इसमें महापरिनिर्वाण जो हुआ था मल्ल राज्य के अंडर में हुआ था उनका। नैतिक नियम और उपदेश संग्रह, अगर जो ग्रंथ है बौद्ध लोगों के वो पिटक के नाम से जाने जाते हैं, पिटक, ठीक है। तो पिटक आपको याद रखना है कि पटक पटक के वो आपको नैतिक नियम सिखाएंगे अगर आप ठीक से नहीं सीखेंगे तो, ठीक है। तो नैतिक नियम पटक पटक के सो पिटक हो जाएगा, सुत्त पिटक, और फिर आप सो जाएंगे। तो नैतिक नियम के लिए क्या करेंगे, वो आपको पटक पटक के सुला दे देंगे अगर आप नहीं सीखेंगे तो। इस तरह से कुछ याद रख लीजिए। दार्शनिक सिद्धांत जो थे वो अभिधम्म पिटक हैं, ठीक है। तो अगर आपको दार्शनिक सिद्धांत सिखाने हैं तो आपको धम्म धम्म करके वो पीटेंगे और फिर सिखाएंगे, ठीक है। और पटक पटक के अगर सुला देंगे तो नैतिक नियम, नैतिक नियम करवाएंगे तो पटक पटक के आपको सुलाएंगे, और अगर आपको दार्शनिक सिद्धांत सिखाने होंगे तो धम्म करके वो पीटेंगे और फिर उसके बाद वो आपको दार्शनिक सिद्धांत सिखाएंगे। कुछ इस तरह से आप लोग याद रखिए, मैंने भी इसी तरह से याद रखा था। कंग्यूपा कर्मापा जो थे आपके, ठीक है, तो ये एक समुदाय है, तो कर्मापा लामा एक समुदाय है, ठीक है, सॉरी कंग्यूप एक आ, समुदाय है और कर्मापा लामा एक व्यक्ति हैं जो कि किस समुदाय से हैं, कंग्यूप समुदाय से। तो आपको ये याद रखना है। तो इसे बस आपको इतना ज़्यादा इस पर फोकस नहीं करना, बस इसे जब भी आप पढ़ेंगे तो आप इस तरह से पढ़ना इसको, कंग्यूप कर्मापा लामा, कंग्यूप कर्मापा लामा, कंग्यूप कर्मापा लामा। अब आप इसे पढ़ेंगे, आपको ये मतलब नहीं है कि कौन सा समुदाय है क्या है, क्वेश्चन इसी तरह से आएगा, कर्मापा लामा किस समुदाय से थे। तो आपने जब कंग्यूप कर्मापा लामा बार बार पढ़ा होगा तो आपको अपने आप ही ऑटोमेटिकली आप उसे कर लेंगे। ऑलराइट, तो चलिए नेक्स्ट है मैत्रेय। मैत्रेय किसे कहा जाता है? मैत्रेय भावी बुद्ध को कहा जाता है, जो आगे होने वाला बुद्ध जिन्हें मानते हैं वो मैत्रेय कहा जाता है उसको। संघ संबंधी नियम को विनय पटक में किया गया है। अगर आप उनके संघ में रहेंगे तो जो भी उनके नियम होते हैं संघ में रहने के, वो जो उनका जहाँ पे सारी चीज़ें होती हैं वो विनय पटक कहा जाता है उसको, विनय पिटक, पटक नहीं पिटक, ठीक है। पटक मैं अपने हिसाब से याद करने के लिए याद किया हुआ है। बौद्ध शिक्षा के केंद्र नालंदा, वल्लभी और विक्रमशिला, आपको ध्यान देना है। तीन जो थे आ, बौद्ध शिक्षा के केंद्र, ठीक है। तो विक्रम की नाव याद रख लीजिए, विक्रम की नाव में बौद्ध शिक्षा पढ़ाई जाती थी, तो आपको याद हो जाएंगी चीजें। ज्ञान प्राप्ति उन्हें कहाँ पे हुई थी? जब वो बोध, बोध गया गए तो उन्हें ज्ञान की प्राप्त हुई थी। जब वो बोध गया गए तो उन्हें ज्ञान की प्राप्त हुई थी। बोध को भी ज्ञान कहा जाता है, ठीक है। हिंदी का वर्ड है बोध, आप लोगों के पास अभी हिंदी भी पढ़ाई जाएगी तो बोध मीन्स ही क्या हो, होता है, ज्ञान होता है। तो ज्ञान प्राप्ति बोध गया में हुई थी उनकी। नव नालंदा विहार, नव नालंदा विहार पाली अनुसंधान केंद्र है और नालंदा के जो संस्थापक थे वो कुमार गुप्त थे, ठीक है। तो आपको ये याद कैसे रखना है कि नालंदा, तो आपको रखना है एक नाम बना दीजिए आप, नालंदा कुमार, जैसे हम बोलते हैं ना शिव कुमार, रोहन कुमार, और जैसे मेरा नाम ही कौशिक कुमार, ठीक है। तो आप इस तरह से आप क्या करेंगे, नालंदा कुमार। तो नालंदा जब भी आप बोलेंगे तो नालंदा कुमार बोलेंगे। अब आपको याद नहीं रखना पड़ेगा कि संस्थापक कौन थे, ऑप्शन में कुमार गुप्त दिखेगा, कुमार गुप्त चूज कर लीजिए। कुशीनगर, कुशीनगर में मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। मैंने आपको कहा था ना कुश्ती और मल्ल, ये आप लोगों को याद हो जाएगा। कुशीनगर मल्ल, कुश्ती, कुश्ती को ही क्या कहा जाता है, मल्ल युद्ध कहा जाता है, डुअल फाइट इंग्लिश वालों के लिए, ठीक है। डी यू ई एल होता है ना डुअल, तो डुअल फाइट जो होती है कुश्ती, उसके लिए क्या कहेंगे आप, कुशीनगर कुश्ती, ठीक है। बुद्ध एक देवता के रूप में कब से पूजे जाने लगे, कनिष्क के रूप में। कनिष्क के टाइम से एक देवता के रूप में बुद्ध को माना जाने लगा। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा थी वो, वो थी आपकी कुषाण राज्य से संबंधित। तो आपको रखना है खड़ी, ध्यान से देख लीजिए, हैं आपको करना है खड़ी, तो आपका है कुषाण, तो इसमें आपका थोड़ा सा ड़ से आता है खड़ी, खड़ी कुषाण, खड़ा कुषाण, ठीक है। इस तरह से आप लोग इसे याद रख लीजिए, खड़ा कुषाण आपको याद रहेगा। मीन्स आप जैसे इसे जूम करेंगे अपने लिए तो आप बोलेंगे कि ओके ये जो कुषाण है ये कहाँ से मुझे मिलेगा, अच्छा कुषाण जो मिलेगा ड़ से संबंधित होगा, तो खड़ा तो खड़ा, ठीक है, खड़ा कुषाण, इस तरह से, ठीक है। तो एक और उनका जो त्योहार होता था वो है आपका अपराध स्वीकृति, स्वीकारोक्ति, sorry means acceptance of your misdeeds, तो वो होता था परवन, और कहीं कहीं इसे पवरन भी बोला जाता है, ठीक है, पवरन और परवन दोनों। तो आपको पवरन पवरन कुछ इस तरह से दिखाई दे तो बस अगर आप देखिए हर जगह होता है ये कन्फेशन के लिए, आप देखते होंगे ये जो क्रिश्चियन उसमें होता है तो क्रिश्चियन उसमें क्या होता है, एक डिब्बा बनाया जाता है कन्फेशन बॉक्स, वहाँ पे आदमी जाकर अपने कन्फेशन करता है। पवरन या परवन जो है वो बौद्ध लोगों का है। घटना व प्रतीक, कुछ उनके जीवन से जो घटनाएं हुई हैं, जैसे कि अगर जन्म की बात करें तो जन्म से रिलेटेड कमल व सांड को आ, बनाया जाता है कि जन्म का प्रतीक बनाया हुआ है। जब वो गृह त्याग हुआ तो घोड़े घोड़े में बैठ के चले गए, इसलिए आपको याद रहेगा घोड़ा और घर छोड़ा, इस तरह से आप याद रखिए, घोड़े ने घर छोड़ा, ठीक है, तो आपको याद रहेगा। कमल का फूल ऊपर की तरफ उग रहा है और सांड, ठीक है। निर्वाण, जो उनको निर्वाण की प्राप्ति हुई थी वो पद चिन्ह से है कि जब वो उनको निर्वाण की प्राप्ति हुई तो पद चिन्ह आप याद रखेंगे। और ज्ञान की जो प्राप्ति हुई थी वो क्या थी आपके पीपल बोधि वृक्ष। तो ज्ञान की प्राप्ति उन्हें क्या हुई थी, आ, जो आ, बोध वृक्ष था, ठीक है, बोध वृक्ष, उसके नीचे बैठ के उन्होंने क्या किया था, यहाँ पर जो बुद्ध थे वो बैठ के उन्होंने अपना ज्ञान प्राप्ति की थी। तो इसलिए इस, इसको क्या, ज्ञान का जो सिंबल, ज्ञान के लिए जो सिंबल लिखा हुआ पीपल का वृक्ष है। उसके बाद आता है कि जो गौतम बुद्ध थे वो किस किस चीज़ में विश्वास रखते थे, तो वो कर्म में विश्वास रखते थे। ध्यान दीजिए, कर्म में अनात्मवादी थे, मीन्स उन्हें आत्मा या सोल में विश्वास नहीं था। पूर्व जन्म में विश्वास, लेकिन पूर्व जन्म में विश्वास रखते थे। तो ये काफ़ी अपोजिट लगता है मुझे खुद से कि कोई इंसान अगर आत्मा में विश्वास नहीं रखता तो पूर्व जन्म में विश्वास कैसे रख सकता है। बट फिर भी उनका था कि वो आत्मविश्वास नहीं रखते थे, पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे। ईश्वर की सत्ता में अविश्वास था उन्हें, मीन्स वो ईश्वर को नहीं मानते थे। अब इसमें थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये यहाँ से क्वेश्चन बौद्ध संगीति से बहुत पूछा जाता है। बौद्ध संगीति का मतलब होता है कि उनके जो कॉन्फ्रेंस होती थी या मीटिंग्स होती थी उनकी, वो थी। तो यहाँ पे देखिए four eight three three eight three, याद रखिए four eight three three eight three two four seven, ठीक है। तो शुरुआत आप यहाँ से करेंगे, फोर एट थ्री मैंने आपको कहा, थ्री एट थ्री, ठीक है, three eight three two four seven, और प्रथम शताब्दी फर्स्ट जो एडी आता है तो वो आपको याद रखना है। तो यहाँ से आप लोगों का हो गया four eight three, three eight three और टू फोर सेवन इस तरह से, और फर्स्ट वन कर दीजिए। अब यहाँ से ये याद रखने आपका स्थान कैसे याद रखने हैं, स्थान के लिए फॉर्मूला है आपका रावे पाकू। क्या याद रखेंगे आप, रा वे पाकू, रावे पाकू। रावे पाकू में आ जाएगा आपका राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र और कुंडलवन। ये बहुत इजी है, रावे पाकू, रावे पाकू, रावे पाकू, ठीक है। ये इस तरह से आपको बोलना है, याद हो जाएगा। उसके बाद आता है आपका आ, जो इनके अध्यक्ष रहे हैं, राजगृह में थे महाकश्यप, सभाकामी, मोगलीपुत्र तिस, ये है मोगलीपुत्र तिस, और वसुमित्र या अश्वघोष, ये तीन थे। इसमें क्या है आपका रावे पाकू अपॉन अकाक, अका अक, रावे पाकू अकाक। तो अका अक होता है आपका शासनकाल। तो अजात शत्रु हो गया आपका, और कालाशोक हो गया आपका, अशोक हो गया और कनिष्क हो गया। इसमें जो बीच का बच जाता है इसे आप लोग ऊपर रख ले, रख सकते हैं, म स मो व, ठीक है, इस तरह से आप कर सकते हैं। ये थोड़ा सा आपका, आपको और तो लग रहा होगा, लेकिन आप लोगों का हो सकता है कि आप इसे याद रख लें।
तो आप बिल्कुल इसे स्टेप बाय स्टेप याद रख लीजिए कि आपको करना है। यहाँ पे रख लीजिए आप रा वे पाकू, ठीक है। ये हो गया आपके कौन सी स्थान हो गए कि जहाँ जहाँ ये संगीतियाँ हुई थी, कॉन्फ्रेंस हुई थी, उनकी मीटिंग हुई थी। उसके नीचे लिख लीजिए अका अक कौन कौन से वहाँ पे राजा थे। तो इस तरह से आपका ये हो जाएगा और लास्ट में आप लोग इसे याद रख लिख सकते हैं। महाकश्यप, सभाकामी और मोगलीपुत्तिस और वसुमित्र। और जो डिजिट हैं, डिजिट को आप कभी भी ईसा पूर्व वगैरह याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस आप खाली डिजिट याद रख लीजिए इस तरह से four eight three three eight three two four seven, ठीक है, इस तरह से आप करेंगे इसे। तो ये दोनों तो आपको ऐसे याद हो जाएंगे, थ्री एट थ्री ये थ्री, ठीक है। तो आप अगर इसे एक तरह से ये भी आप याद रखेंगे जैसे टू थ्री फोर, ठीक है, तो टू थ्री फोर देखिए वन तो हो गया, वन टू थ्री फोर इस तरह से हो गया। इसके पीछे एटी थ्री एटी थ्री, ठीक है, और फिर आपका हो जाएगा सेवन, सॉरी फोर और सेवन, इस तरह से आप लोगों को याद हो जाएगा। तो चलिए आगे चलते हैं। त्रिपिटक, त्रिपिटक किसे कहा जाता है? त्रिपिटक क्या है कि जो दो सुत्त, विनय और अभिधम्म पिटक जो हमने ऊपर पढ़े हैं उन्हीं को त्रिपिटक बोला जाता है। त्रि मीन्स तीन और पिटक मीन्स ग्रंथ, ठीक है। तो उनके जो उपदेशों के संग्रह है उन्हें त्रिपिटक कहा जाता है। स्त्रियों का प्रवेश जो मिलना शुरू हुआ था वो वैशाली में हुआ था, वैशाली में शुरू हुआ था। और ध्यान दीजिए कि जब से संघ में स्त्रियों का प्रवेश माना जाता है तब से जो बौद्ध धर्म था उसका मीन्स उसमें बहुत सारी ढील आनी शुरू हो गई थी। उससे पहले ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग हुआ करता था। उसके बाद है ये वैशाली, तो वैशाली ही वो स्त्री थी, मीन्स वैशाली वैसे जगह का नाम है, तो आपको याद रखना है कि वैशाली ने स्त्रियों को प्रवेश करवाया था। इस तरह से कुछ कर सकते हैं आप। विश्व शांति स्तूप जो राजगीर कहाँ पे है? बिहार में है। पाटलिपुत्र राजधानी किसने बसाई थी? उदयन ने बसाई थी, ठीक है। पाटल पाटलिपुत्र का उदय, इस तरह से आप याद रखिए इसके। सांची बुद्ध से संबंधित नहीं है। अच्छा, ये एक्चुअली एक सीरीज थी जिसमें से सांची जो है वो बुद्ध से संबंधित नहीं है, आप लोगों को ये याद रखना है। विक्रमशिला बौद्ध शिक्षा का केंद्र हुआ करता था। शून्यता का सिद्धांत नागार्जुन, तो नागार्जुन क्या थे? उन्होंने शून्यता का सिद्धांत दिया था। और वैशाली जो है उसे पहला गणराज्य माना जाता है, डेमोक्रेसी माना जाता है। पिछले भी लेसन में मैंने बताया था। महाभिनिष्क्रमण, इसको गृह त्याग को क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, महाभिनिष्क्रमण। तो गृह का त्याग करके उन्होंने क्या किया था? भ्रमण किया था। इसे क्रमण करके क्रमण का भ्रमण बना दीजिए आप, ठीक है।
रुमनदेई एक स्तंभ है। रुमनदेई स्तंभ से पता चलता है कि गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है, लुम्बिनी में हुआ था। कोसल और मगध बुद्ध के जीवन से संबंधित राज्य हैं। सुबद, सुबद वो था जो अंतिम शिष्य था और इसने ही जो बुद्ध थे उनको आ, सुअर का मांस मांस खिलाया था और जिससे उनकी तबीयत खराब हो गई थी और फिर वो आ, उनकी डेथ भी हो गई थी। महाकश्यप और अंतिम शिष्य भी वही था, ठीक है। महाकश्यप, महाकश्यप प्रथम बौद्ध परिषद संचालन जो किया था महाकश्यप ने किया था, हमने देखा पीछे। सप्तपर्णी गुफा कहाँ है? वो राजगृह बिहार में है। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? रावे पाकू, तो वैशाली में, ठीक है, रावे वैसे आपको याद होगा कि हमने किया था वन टू थ्री फोर, ठीक है, एटी थ्री एटी थ्री, ठीक है, और फिर यहाँ पे आपको करना है, ये हो गया माइनस वन सेवन, ठीक, और थ्री का हो गया यहाँ पे फोर। ये तरीका है हमारा इसको याद रखने का। तो दूसरी जो वैद बौद्ध संगीति हुई थी वो वैशाली में हुई थी। नागार्जुन जो थे वो बौद्ध भिक्षु थे और वो कहाँ गए थे? चीन में गए थे। तो नागार्जुन का शून्यता का सिद्धांत भी था, ये याद रखिए आप, ठीक है। नागार्जुन, अर्जुन शून्य पर क्या कर सकते थे? कहीं पर अगर आप छोटा सा शून्य बनाएंगे तो तीर मार सकते थे अर्जुन, नागार्जुन, ठीक है, नाग वाला तीर मारा करते थे। पद्मपाणि बोधिसत्व अवलोकितेश्वर का अन्य नाम था, तो पद्मपाणि बोधिसत्व का नाम था, ठीक है, बोधिसत्व का नाम। चार युग, चार युग है आपके सतयुग, त्रेता और द्वापर युग। अगर आप लोगों को अभी तक भी याद नहीं है तो आप याद रख लीजिए S T D. S T D का मतलब होगा सतयुग, इसे कृत भी बोला जाता है, टी से त्रेता, डी से द्वापर, और कलयुग में तो हम भोग ही रहे हैं, ठीक है। इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं इसको। मीन्स कलयुग में हम जी रहे हैं तो याद रखने की क्या जरूरत है, ये कलयुग चल रहा है। महायान हीनयान में मौलिक अंतर क्या था? दो जो थे वो बौद्ध जो बन गए थे वो महायान और हीनयान थे। उनमें अगर मौलिक अंतर की बात की जाए, मीन्स जो एक बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस जो था वो क्या था? देवी देवताओं की पूजा का था। चार चार जो आर्य सत्य उन्होंने बताए हैं बौद्ध लोगों ने, वो थे, उन्होंने कहा दुख है, दुख का कारण भी है और उसका निरोध है, उसको हम रोक सकते हैं, और दुख निरोध का भी मार्ग है। तो क्या चार आर्य सत्य बताए उन्होंने कि दुख भी है, नहीं मीन्स दुख सभी को होता है और उसके कारण भी हैं, ठीक है, जब कारण होगा तभी दुखी होगा आदमी, और दुख का निरोध है, ठीक है, मीन्स उसको हम रोक सकते हैं दुख को, ठीक है, और फिर क्या है, दुख निरोध का मार्ग है।
अब इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, बस आपको ये इसी तरह से रटना है। लेकिन क्या है, आपको ये सीक्वेंस से याद रखना है कि दुख, कारण, निरोध और मार्ग, ठीक है, निरोध का मार्ग। विनय पिटक, विनय पिटक क्या था? ये आपका बौद्ध ग्रंथ है, मैंने कहा था आपको कि जो पिटक है। और खरोष्टी, खरोष्टी को दाईं से बाईं ओर लिखा जाता है, दाईं से बाईं ओर, जैसे आप कहेंगे कि जो आपकी उर्दू होती है, राइट, दाईं से बाईं ओर। उसके बाद है आपका इधर से इधर को लिखेंगे इसे, इधर से इधर को हम यूजुअली जैसे हिंदी लिखते हैं। बौद्ध व जैन में समान क्या था? ये वेद में अनास्था रखते थे, मीन्स ये वेदों में विश्वास नहीं रखते थे। दूसरा था इन्हें कर्मकांड का निषेध इन्होंने किया, कर्मकांड को नहीं मानते थे ये लोग, और प्राणी हिंसा का निषेध, ये एक जैसा है इनके साथ में, ठीक है। उसके उसके बाद आता है तप व भोग की अति का परिहार किसमें था? सिर्फ बौद्ध धर्म में था। सिर्फ बौद्ध धर्म वालों ने जो है वो तप और भोग की अति का परिहार किया था। कहने का मतलब यह है कि उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा तप भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा भोग भी नहीं करना है। ओके, जैन धर्म में जैसे इसका उल्टा है, वो लोग काफ़ी तप और भोग की जो है अति नहीं करते हैं वो लोग भी। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपका बौद्ध धर्म क्या है कि मीन्स बहुत ज़्यादा शरीर को कष्ट भी नहीं देंगे और बहुत ज़्यादा भोग भी नहीं करेंगे चीज़ों का। चैत्य क्या होते थे? चैत्य आपके पूजा स्थल होते थे बौद्धों के, जो जहाँ पे वो पूजा करते हैं उसे चैत्य कहे, कह, कहते हैं, ठीक है। तो चलो चैत्य की पूजा करने चलें, इस तरह से आप खुद को बार बार बोलिए। विहार, विहार में वो रहते थे, निवास करते थे, उनका जो रेजिडेंशियल था, ठीक है, रेजिडेंशियल जो प्लेस होता था वो आपका कौन सा होगा? विहार, जहाँ पे वो रहेंगे। और अपना अपने घर को आप क्या मान लीजिए, विहार मान लीजिए, और जहाँ पे आप पूजा करते हैं उसे चैत्य मान लीजिए, ठीक है। बार बार अगर आप उसकी तरफ देख के अपनी पूजा जहाँ पे भी आप करते होंगे उसे चैत्य देखेंगे तो आप लोग उसे आ, आपको याद हो जाएगा कि ये हमारा चैत्य है। चैत्य है तो आप बार बार देखेंगे क्योंकि पूजा का स्थान हर किसी के पास होता है। कर्म और पुनर्जन्म में जो विश्वास करते थे वो बौद्ध और जैन दोनों करते थे। ध्यान दीजिए, कर्म और पुनर्जन्म में, ठीक है, लेकिन आत्मा में नहीं करते थे वो। पिटक की भाषा कौन सी थी? पिटक की पाली थी। तो आपको क्या करना है, पिटक प की भाषा पाली, ठीक है, बस इतना आप याद रखिए इसे। आजीवक संप्रदाय, मखली गोसाल ये फाउंडर थे। आजीविक, आजीवक क्या होते हैं? ये भाग्यवादी होते हैं। तो भाग्यवादी मतलब जो भाग्य पे फेट को बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, मानते हैं, भाग्य को मानने वाले कि जो होगा वो भाग्य ने हमें दिया है, ठीक है। लेकिन आप लोग ऐसा मत मानिए, भाग्यवादी मत बनिए, आप लोगों को मेहनत करनी है और आगे बढ़ना है। तो आपको मखली गोशाल, तो आप ये याद रख सकते हैं कि अगर आप भाग्य के भाग्य मानने वाले बनेंगे तो आप मक्खी की तरह रहेंगे, ठीक है, मक्खी की तरह बन जाएंगे आप लोग, इसलिए आपको मक्खी नहीं बनना आजीवन।
आजीवन आपको मक्खी की तरह नहीं बनना, आप लोगों को क्या करना है, कुछ मेहनत करनी है, आगे बढ़ना है। इस तरह से आप लोग इसे याद रखें। तो जब भी आपको मक्खी दिखे आप बोले ये तो भाग्यवादी है, आजीवक है। क्या है, एक आ, किसी मक्खी को देखिए, बोलिए इसको कि मक्खी मखली गोसाल है। इस तरह से थोड़ा सा फनी होता है, लेकिन आप लोगों को याद हो जाएगा। अगर आप लोग एक बार इसको फॉलो करना सीख गए तो आप हर चीज़ से कुछ ना कुछ याद कर लेंगे। अब हमारे घर में अगर वन थाउजेंड चीज़ें हैं, हमने उनसे चीज़ों को रिलेट कर लिया। जैसे मैंने अभी आपको पूजा का स्थल आपका चैत्य हो गया, ठीक है, कहीं आपको मक्खी दिख गई, मच्छर दिख गया तो आप उसे मखली गोसाल बोलिए, ठीक है, आजीविक हो जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगे। चार दृश्य थे जिन्होंने बौद्ध बुद्ध को बुद्ध बनाया, वो थे आ, बूढ़ा, रोगी, लाश और सन्यासी। बूढ़ा, रोगी और लाश और सन्यासी। तो इस तरह से आप लोग इसे याद कर सकते हैं कि बुरो जैसे होता है ना, बुरो राजस्थानी जैसी लैंग्वेज आपको ना, बुरो लाश, बुरो लाश, तो इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं। बुरो वैसे गढ़वाली की टोन भी आती है। तो आप चार दृश्य याद रख सकते हैं। सबसे पहले उन्होंने बूढ़ा देखा, ठीक है, सबसे पहले पहले क्या देखा उन्होंने, इसे बूढ़ा बना देते हैं। सबसे पहले उन्होंने बूढ़ा देखा, उसके बाद उन्होंने रोगी देखा कि जो अपने रोग में बेचारा बैठा हुआ है, लेटा हुआ था, और तीसरा उन्होंने पूरी लाश देखी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा डाउन हो रहे हैं, ये क्या है, थोड़ा सा हल्का सा इनकी कमर झुकी है, इसमें और झुकी है, और इसमें बिल्कुल फ्लैट हो गए, ठीक है। और लास्ट में वो उठ के चल दिया। तो आपको इसी तरह से याद हो जाएगा, बार बार याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये थोड़ा सा क्या थे, हल्के झुके हुए थे बूढ़े, फिर वो रोगी हुए, और फिर वो लाश बन गए उनकी, और अचानक वो उठे और सन्यासी बन गए, ठीक है। तो इसलिए वो क्या हुए, इन इन तीनों को देख के वो क्या बन गए, सन्यासी बन गए बुद्ध। तो आप लोग इस तरह से अब आपको ये हमेशा याद रहेगा। बुद्ध चरित क्या है? बुद्ध चरित बौद्धों की रामायण है, अश्वघोष ने इसको लिखा था। धम्मपद क्या है? गीता के समान वो मानते हैं, धम्मपद को गीता के ही समान उन्होंने माना है बौद्धों ने। हीनयान व महायान में विभाजन कब हुआ था? तो कनिष्क, कनिष्क, ठीक है, कनिष्क के टाइम में हीनयान और महायान में ये आ, उन्होंने डिवाइड कर दिया था खुद को। तो बौद्ध थे, ठीक है, तो बौद्धों को क्या किया, कनिष्क ने अपनी तलवार से क्या कर दिया, दो टाइ दो में डिवाइड कर दिया। उसके बाद आ गए निरंजना नदी। निरंजना नदी जो है, या इसको फाल्गु नदी भी बोला जाता है, के तट पर बोध गया है। तो बोध गया किसके तट पर है आपका? निरंजना नदी या फाल्गु नदी के तट पर। वल्लभी विश्वविद्यालय ये गुजरात में है आपका। अशोका राम विहार पाटलिपुत्र में है। नैतिक एवं सिद्धांत की बात करें तो सुत्त विटक में है, पीछे हम देख चुके हैं। अगर उन्हें नैतिकता आपको पढ़ानी हो तो पीट पीट के आपको सुला देंगे।
भूमि स्पर्श, हमने खड़ी जो प्रतिमा देखी थी तो हमने खड़ी ड़ ड़, ठीक है, इस तरह से खड़ी कुषाण, खड़ी कुषाण, भूमि स्पर्श गुप्त काल में था, ठीक है, भूमि स्पर्श जो मुद्रा है मूर्ति की वो गुप्त काल में मिली थी। तो आपको ये इस तरह से याद रखना है कि जैसे भू गु, ठीक है, ठीक है, आप लोगों को इस तरह से करना है, भू गु, इस तरह से ड़ ड़। तो जब आप इसे देखेंगे आ, उसमें ऑप्शन में देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। तो दो हैं आपके, एक तो है भूमि स्पर्श, बैठी हुई मुद्रा में है आपके बुद्ध, और एक है खड़ी मुद्रा में। तो जो खड़ी मुद्रा में है वो कुषाण वालों के साथ में है, और जो भूमि स्पर्श है वो गुप्त काल में है। इतना याद रखना इंपॉर्टेंट है। सारनाथ में उन्होंने प्रथम धर्मोपदेश दिया था सारनाथ में, ठीक है, तो सारनाथ में उन्होंने प्रथम उपदेश दिया था। उसके बाद है वज्रयान, सबसे प्रभावशाली जो शाखा बौद्धों की है वो वज्रयान माना जाता है, वज्र की तरह, ठीक है, वज्र। तो आपको पता है वज्र इंद्र धारण करते हैं, बहुत ही खतरनाक वेपन माना जाता है, ठीक है, हथियार माना जाता था उस टाइम। तो इस तरह से वज्र आपको याद रखना है। कुंडग्राम में जन्म हुआ था। अब बात करते हैं महावीर के बारे में, बौद्ध के बारे में हम काफ़ी बात कर चुके हैं। कुंडग्राम में महावीर का जन्म हुआ था, मृत्यु उनकी पावा में हुई थी, ठीक है। तो पावा, पाव खा रहे थे वो और उनकी मृत्यु हो गई। अंतिम तीर्थंकर जो थे वो महावीर स्वामी थे, और पूर्ण ज्ञान को यहाँ कैवल्य बोला जाता है। जैसे वहाँ पे बोध हुआ था उन्हें, यहाँ पे कैवल्य की प्राप्ति हुई थी। प्रभासगिरी कौशाम्बी में है, ठीक है, प्रभासगिरी कौशाम्बी ये जैन लोगों का एक तीर्थ तीर्थ स्थल है। तो आप आ, आ जाएगा क्वेश्चन की प्रभासगिरी किसका तीर्थ स्थल है, तो आपको याद रखना है ये जैन धर्म का है। अणुव्रत सिद्धांत जो है वो जैन से संबंधित है, स्यादवाद भी जैन से संबंधित है, त्रिरत्न भी जैन में ही होते हैं। वहाँ क्या थे? त्रिपिटक थे, यहाँ त्रिरत्न है, ध्यान दीजिए। त्रिरत्न उन्होंने कौन कौन से कहा? उन्होंने कहा सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान। मीन्स सम्यक मीन्स होता है अच्छा, तो आपको अच्छी धारणा रखनी है, अच्छा चरित्र रखना है और अच्छा ज्ञान रखना है। उसके बाद आगे चलते हैं चौदह पूर्व। चौदह पूर्व जो थे वो ग्रंथ है, जैसे वहाँ हमें बौद्धों में पिटक देखने को मिलते हैं, यहाँ पूर्व देखने को मिलते हैं। तो आप लोगों को ध्यान देना है कि वहाँ पिटक है, यहाँ पूर्व है, पापा से ही है। जैन धर्म सबसे पूर्वकालिक जो जैन धर्म के और जो चौदह पूर्व है। उसके बाद है आपका अहिंसा, जैन का आधार है। अनेकांतवाद, आपने देखा होगा कि जैन धर्म के जो ऋषि मुनि रहते हैं, एक तो वो कपड़े नहीं पहनते हैं, दूसरी चीज़ ये है कि वो जहाँ पर भी बैठेंगे पहले अपना एक वो अपने हाथ में एक छोटा सा झाड़ू लेके चलते हैं और उससे पहले बहुत अच्छे से साफ करेंगे कहीं चींटी वगैरह कोई जानवर हमसे उसकी हत्या ना हो जाए। तो अहिंसा को बहुत ज़्यादा मानते हैं। उसके बाद है अनेकांतवाद भी जैन धर्म का हिस्सा है। यापनीय संप्रदाय जैन धर्म का है। तो आप देखेंगे आपको कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, इसको बहुत तेजी से इस लाइन को पढ़ते रहना है। इस तरह से प्रभासगिरी, अणुव्रत सिद्धांत, स्यादवाद, त्रिरत्न, त्रिरत्न, चौदह पूर्व, अहिंसा, अनेकवाद, यापनीय संप्रदाय, श्वेतांबर, दिगंबर, तो इस तरह से आप लोग करेंगे तो आप लोगों को ये जो वोकेबलरी है बिल्कुल याद हो जाएगी। उसके बाद चलते हैं श्वेतांबर। श्वेतांबर जो थे दो तरह के होते हैं यहाँ पे, श्वेतांबर और दिगंबर। तो श्वेतांबर श्वेत वस्त्र पहनते हैं, श्वेत मीन्स होता है वाइट, ठीक है, तो वाइट जो है वो कपड़े पहन के चलते हैं। और दिगंबर ये होते हैं, दिगंबर मीन्स अंबर को मान के चलते हैं। आ, वो मानते हैं कि जो मीन्स हमें कपड़े नहीं पहनने। तो स्थूल भद्र जो थे वो संस्थापक थे, इसीलिए जो हिंदुस्तान है वो बहुत ही मज़ेदार कंट्री है, ठीक है। आ, मुझे आज तक समझ नहीं आया कि लोग यहाँ से बाहर क्यों जाते हैं। यहाँ सारी चीज़ें हैं और थोड़ा हौच पौच है, लेकिन इंजॉय that. और बहुत अच्छी चीज़ें हैं, इतना है यहाँ देखने को और ज्ञान लेने को कि इतने धर्म हैं, इतनी चीज़ें हैं कि आप हर चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। दूसरा है श्वेतांबर। श्वेतांबर क्या है आप लोगों का, स्थूल भद्र थे, तो स्थूल मीन्स होता है मोटा, ठीक है। तो अगर मोटे, अगर कोई बहुत मोटा इंसान है तो उसके लिए कपड़े नहीं मिलेंगे, आप लोग इस तरह से कर लीजिए, ये बहुत मोटा इंसान है, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया कि बहुत मोटे जो इंसान है उन्होंने सोचा कि यार अब इनको लिए कपड़े नहीं है, तो उन्होंने सफ़ेद रंग के कपड़ा, एक एक सफ़ेद रंग का कपड़ा लपेट दिया बस। तो स्थूल भद्र आपको इस तरह से, स्थूल मीन्स होता है मोटा, ठीक है, हिंदी भी पढ़नी है आप लोगों को। महामस्तकाभिषेक, ये एक तरह का उनका उत्सव होता है, सेलिब्रेशन करते हैं उस चीज़ में, फेस्टिवल है। और फेस्टिवल जैन लोगों का क्या करते हैं वहाँ पे, बाहुबली, ठीक है, बाहुबली मूवी से याद रखेंगे आप, तो बाहुबली गोमतेश्वर से संबंधित है, उनको मस्तकाभिषेक, अभिषेक करते हैं उनका। अभिषेक का मतलब होता है कि चीज़ों को सर पर से नीचे डालना, जैसे हम शिव भगवान का क्या करते हैं, अभिषेक करते हैं दूध से, दही से, ठीक है। अर्धमागधी, अर्धमागधी क्या है, प्रारंभिक जैन साहित्य की भाषा, ध्यान दीजिए, ठीक है। तो जो पिटक की भाषा थी, आप लोग लिखेंगे पिटक की भाषा क्या थी, पाली थी, याद रखिए, पा पा से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, अर्धमागधी है। श्वेतांबर आगम जो है पाटलिपुत्र सभा में हुआ था। सम्मेद शिखर जो था वो आपका जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है, पार्श्वनाथ से संबंधित है। ये चौबीसवें आपके हुए हैं जो तीर्थंकर थे। सोनागिरी जो है 108 जैन मंदिर वहाँ पर आपको मिलेंगे। ये दतिया महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में है। दतिया मध्य प्रदेश जो आपका डाकुओं के लिए काफ़ी फेमस रहता था और अभी आ, काफ़ी जो हम कहते हैं उनको नक्सली है ना, तो उससे रिलेटेड है आप लोगों का। तो 108 जैन मंदिर आपका सोनागिरी में है, ठीक है, 108, तो ये जैन मंदिर हैं। तो क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, कितने मंदिर हैं? 108। कहाँ है? सोनागिरी में। सोनागिरी कहाँ है? दतिया में। दतिया कहाँ है? मध्य प्रदेश में। और कितने मंदिर हैं? 108 हैं। कौन से मंदिर हैं? जैन मंदिर है। तो एक ही चीज़ से आपको एक लाइन में अगर आप लोगों को याद है तो ये इस तरह से बनाई गई पीडीएफ के आप लोग एक ही बार में आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन याद हो जाते हैं। जमाली, जमाली जो थे वो प्रथम शिष्य थे उनके महावीर के, जमाली, ठीक है, जमाली। लिच्छवी कुल जो है वो लिच्छवी कुल से चेटक की बहन, हम कहेंगे जो लिच्छवी कुल से थी और चेटक की बहन थी वो महावीर की माता थी। तेईसवें जो तीर्थंकर थे वो आपके थे पार्श्वनाथ और बराबर गुफाओं में रहते थे आजीवक। तो देखो बराबर गुफाओं में रहते थे आजीवक। आजीवक कौन होते थे? वो बोलते हैं आ, जैसे कि ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत वाला बोलते हैं इनको, भाग्यवादी कहा जाता है, ठीक है। और मैंने आप लोगों को एक चीज़ और बताया था कि अगर आप आजीवक बनेंगे, भाग्यवादी बनेंगे, तो आप किसकी तरह बन जाएंगे? आप मक्खी की तरह बन जाएंगे, ठीक है। आपको आपकी शक्ल जो होगी मक्खी की तरह हो जाएगी, इसलिए या मक्खी की तरह आप रहने लग जाएंगे कि जो मिल गया वहीं बैठ गए, ठीक है। तो मक्खी से मतलब है मखली गोसाल, ठीक है। मखली गोसाल ने आजीवक धर्म की स्थापना की थी और वो बराबर की गुफाओं में रहा करते थे। उसके बाद आता है कौशाम्बी। कौशाम्बी जो है जैन और बौद्ध दोनों की तीर्थ स्थली है। ध्यान दीजिए, कौशाम्बी क्या है? ये दोनों की है। पाल शासक बौद्ध मत को मानते थे और भाग्यवादी कौन थे? आजीवक थे। मैंने अभी आप लोगों को बताया, मक्खी की तरह हो जाओगे, मखली गोसाल ने इसको बनाया था और बराबर की गुफाओं में आप लोग भी चले जाओगे। पांचवा महाव्रत ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य जो जोड़ा था वो महावीर ने जोड़ा था। आप लोगों को ये बता दूं कि पहले चार महाव्रत थे। चार महाव्रत जो थे वो जोड़े थे पार्श्वनाथ जी ने। अब पांचवा जो महाव्रत था वो किसने जोड़ा? महावीर जी ने। और वो कौन से थे? ब्रह्मचर्य। उसके बाद आते हैं सोलह जनपद का उल्लेख। सोलह जनपद का अगर हम उल्लेख देखें तो जो जैन ग्रंथ हैं भगवती सुत, उसमें हमें देखने को मिलता है। पावापुरी जैन संघ की स्थापना पावापुरी में हुई थी। आगम, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आगम कहा जाता है। कल्पसूत्र के रचयिता थे आपके भद्रबाहु। भद्रबाहु ने कल्पसूत्र लिखा था। नयनार जो होते हैं वो शैव होते हैं। तो नयन मीन्स क्या होता है? आंख। शैव मीन्स होता है शिव। तो शिव जी की जो आंख होती है, तीन आंखें होती है ना शिव जी की, ठीक है, ऊपर, तो आप लोगों को इस तरह से याद रहेगा, ठीक है। तो शिवजी की जो क्या है तीन आंखें हैं, तो नयन से क्या है आप लोगों का शैव याद रहेगा आप लोगों को। मत मयूर, मत मयूर जो है वो आप लोगों को याद रखना है, ये भी शैव से रिलेटेड है। बेसनगर जो अभिलेख है उसमें हेलियोडोरस से संबंधित बनाया माना जाता है इसको। और जो हेलियोडोरस और बेसनगर अभिलेख है, ये जो बेसनगर अभिलेख है वो भागवत धर्म से संबंधित माना जाता है। भागवत संप्रदाय जो है सबसे ज़्यादा फला फूला किसके टाइम में, गुप्त शासकों के काल में, ठीक है। भागवत मीन्स श्री कृष्ण से संबंधित। छांदोग्य, छांदोग्य जो उपनिषद है उसमें सबसे पहले हमें देखने को मिलता है कि जो भगवान कृष्ण थे वो देवकी पुत्र थे। कहाँ? छांदोग्य उपनिषद से। उसके बाद आपका आता है नेक्स्ट नौ। नौ जो है भक्ति के रूप बनाए गए हैं। हमारे जो सनातन धर्म है उसमें भक्ति के रूप कितने हैं? नौ रूप हैं। आप किसी भी तरीके से किसी की भक्ति कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है नैमिषारण्य। नैमिषारण्य अगर आप लोगों ने भागवत कथा सुनी होगी तो वहां पर आप लोगों को पता चलेगा कि वहीं पर नैमिषारण्य में ही कथा हुई थी भागवत कथा, और वहां पे साठ हजार मुनियों की एक सभा हुई थी जहां पे कि ये भागवत कथा हुई थी। उन्होंने भागवत सबसे पहले सुना था, फिर उन्होंने औरों को सुनाया। और जो प्रथम तीर्थंकर थे वो ऋषभ देव थे। आप लोगों को याद रखना है ऋषभ देव का जो रोल नंबर है वो फर्स्ट है, फर्स्ट रोल नंबर ऋषभ, ठीक है। तो इसकी इस तरह से आप लोग इसे याद कीजिए और इसे जूम कीजिए। अब आप लोगों का काम है आधा घंटा कम से कम इसे प्रैक्टिस कीजिए कि अर्धमागधी क्या थी, किस चीज़ की भाषा है, मस्तकाभिषेक में किसका मस्त अभिषेक हो रहा है, अनेकांतवाद, यापनीय संप्रदाय, श्वेतांबर, अहिंसा, चौदह पूर्व, त्रिरत्न, त्रिरत्न, त्रिरत्न कौन से हैं, स्यादवाद किससे है, अणुव्रत सिद्धांत किससे संबंधित है, अंतिम तीर्थंकर कौन से थे, पूर्ण ज्ञान को कैवल्य बोला जाता है। तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना, पावापुरी किससे रिलेटेड है। तो ये सारा आप प्रैक्टिस करेंगे और कोशिश करते रहिए। मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।